Hey everyone, welcome to our channel Universal Laws. अगर आप उत्तराखंड पब्लिक सर्विस कमीशन की वेबसाइट को चेक करेंगे तो वहाँ पर आपको एक कैलेंडर देखने को मिलेगा and as per that calendar Uttarakhand civil जज prelims exam is scheduled to happen on thirteenth of March. इसका मतलब इस एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर करने के लिए आपके पास अब हार्डली एक महीने का समय रह गया है। सो, आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि इस एक महीने के कम समय में किस तरह से आप वास्ट सिलेबस को कवर कर सकते हैं, किस तरह से आप प्रिपरेशन अपना चैनलाइज करें, क्या वो इम्पोर्टेंट टॉपिक्स हैं जो कि आपको पहले कवर करने चाहिए ताकि आप इस एग्ज़ाम को ज़रूर क्लियर कर सकें, क्या बेसिकली आपकी एक STRATEGY होनी चाहिए। Okay, so do watch this video till end and also इस वीडियो के एंड में हम एक ऐसी बात करेंगे जो कि आपके फ़ायदे की ज़रूर हो सकती है। एंड ऑल्सो स्टार्ट करने से पहले मैं ये बता दूं कि हमारे चैनल पर ऑलरेडी वीडियोस अवेलेबल हैं जो कि आपकी इस एग्ज़ाम में प्रिपरेशन करने में बहुत हेल्पफुल हो सकती हैं। So you can watch all these videos, सभी का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। देखिए, किसी भी एग्ज़ाम के लिए तैयारी शुरू करने से पहले आपको उस एग्ज़ाम का जो syllabus है उसको प्रॉपरली एनालाइज करना चाहिए। आपको सबसे पहला आपका काम होता है कि आप समझें कि आपका टारगेट क्या है, क्या पर्टिकुलर syllabus है जिसको आपको पढ़ना है, किस तरह से एग्ज़ाम को डिज़ाइन किया गया है। सो, देखिए, यहाँ पर आपके दो पेपर होते हैं। जब आप PRELIMS का एग्ज़ाम देते हैं तो वहाँ पर आपके पास है paper one that is of GK and paper two that is of law. So syllabus जो है आपका वो इस तरह से है कि पेपर वन आपका फिफ्टी मार्क्स का होगा, जहाँ पर आपसे पचास क्वेश्चंस पूछे जाएंगे जो कि international law, international current affairs, Indian constitution, recent जो भी केस लॉज हैं, रीसेंट लीगल डेवलपमेंट, ये सब आपका पेपर वन में आपसे पूछा जाता है। वेयर एज पेपर टू जो है वहाँ पर टोटल आपको सेवन सब्जेक्ट्स देखने को मिलेंगे, that is C R P C, C P C, I P C, evidence. ये देखिए, ये जो एरिया है ये एक ऐसे सब्जेक्ट्स हैं जो कि कॉमनली हर एक पर्टिकुलर एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। वेदर आप उत्तराखंड के लिए प्रिपेयर कर रहे थे या फिर आप अगर किसी अन्य एग्ज़ाम के लिए भी प्रिपेयर कर रहे थे तो भी आपने ये सब्जेक्ट्स ज़रूर पढ़े होंगे। इसके अलावा टीपीए आपसे यहाँ पर पूछा जाता है, that is transfer of property act, Hindu law and Muslim law भी यहाँ पर क्वेश्चंस यहाँ से पूछे जाते हैं। सो टोटल सेवन यहाँ पर सब्जेक्ट्स हैं जो कि आपको प्रिपेयर करने हैं। ओके, यहाँ से आपसे वन फिफ्टी मार्क्स के वन फिफ्टी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। So this is about syllabus. अब हम डिटेल में एनालाइज करते हैं कि आप पेपर वन को और पेपर टू को किस तरह से पढ़ सकते हैं। पेपर वन देखिए, अगर हम मोटा मोटा एक पेपर वन में देखें, आप नोटिफिकेशन में, ऑफिशियल नोटिफिकेशन में देखेंगे तो वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि इंटरनेशनल लॉ से रिलेटेड क्वेश्चंस, कॉन्स्टिट्यूशन से रिलेटेड क्वेश्चंस एंड लीगल जो भी करंट अफेयर्स हैं, लीगल डेवलपमेंट्स हैं, वहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। ओके, सो अब हम देखते हैं कि क्या वो इम्पोर्टेंट एरियाज़ हैं जो कि आप सबसे पहले आपको कवर करने चाहिए। देखिए, आपको क्या करना है, एक स्मार्ट स्टडी करनी है। एंड स्मार्ट स्टडी का क्या मतलब है कि अगर आप डिटेल में देखें तो वहाँ पर लिखा है रीसेंट लीगल डेवलपमेंट, और अगर आप रीसेंट लीगल डेवलपमेंट्स को पढ़ने लगें तो बहुत कुछ ऐसा है, या फिर करंट अफेयर्स को अगर आप पढ़ने लगें, वो भी लीगल करंट अफेयर्स को भी, तो भी आपको बहुत सारे ऐसे सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स मिलेंगे, बहुत कुछ ऐसा मिलेगा, वास्ट एरिया आपके पास होगा जो कि आप अगर पढ़ें तो भी एक महीने में कवर नहीं कर सकते हैं। सो आपको क्या करना चाहिए, जब आप सिलेबस को देख रहे हैं तो वहाँ पर क्लियरली लिखा हुआ है कि इंटरनेशनल लॉ आपसे पूछा जाएगा, कॉन्स्टिट्यूशन आपसे पूछा जाएगा, और ये दोनों ही ऐसे एरियाज़ हैं जहाँ पर आप टू सम एक्सटेंट सिलेबस को लिमिटाइज कर सकते हैं। कॉन्स्टिट्यूशन जब आप पढ़ते हैं तो वहाँ पर आप पता है आपको कि कॉन्स्टिट्यूशन से किस तरह के क्वेश्चंस बार-बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। इवन आप प्रीवियस ईयर पेपर्स से भी एक बार एनालाइज कर सकते हैं। सिमिलरली विद इंटरनेशनल लॉ, वहाँ से भी इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। तो अ, मेरे कहने का मतलब ये है कि आप सबसे पहले इंटरनेशनल लॉ और कॉन्स्टिट्यूशन को कवर करें। जब आप इन दोनों सब्जेक्ट्स को कवर कर लें, उसके बाद आप आगे फॉरवर्ड मूव करें टुवर्ड्स रीसेंट करंट अफेयर्स की तरफ, लीगल जो भी डेवलपमेंट्स हुए हैं, जो भी लेटेस्ट कोई जजमेंट्स आए हैं, फिर उसके बाद उनको पढ़ें। बिकॉज अगर आप ये पहले करने लग गए तो इसी में काफ़ी समय लग जाएगा और जो आपका इंटरनेशनल लॉ है और कॉन्स्टिट्यूशन है ये रह सकता है। इसीलिए आपको क्या करना, प्रायोरिटाइज करें कि इंटरनेशनल लॉ और कॉन्स्टिट्यूशन को आप पहले कवर करेंगे। एंड ये मैं इसलिए भी कह रही हूँ बिकॉज जब आप प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर्स को एनालाइज करेंगे तो आप पाएंगे कि मोस्टली जो क्वेश्चंस हैं about ten to fifteen questions international law से पूछे जाते हैं, similarly ten to fifteen questions constitution से आ रहे हैं। सो इन दोनों से ही आपके twenty five to thirty questions cover हो रहे हैं। तो इसीलिए आपको इन्हें पहले प्रायोरिटाइज करके पहले इंटरनेशनल लॉ और कॉन्स्टिट्यूशन को कवर करना चाहिए। और इंटरनेशनल लॉ में भी काफ़ी एक प्रॉपर डिफाइंड एरिया है जहाँ से रिपीटेडली क्वेश्चंस पूछे गए हैं। देखिए, यूनाइटेड नेशंस, यूएन चार्टर आपको ज़रूर पढ़ना है। यूएन के जो भी इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स हैं, कितने ऑर्गन्स होते हैं, जनरल असेंबली में कितने मेंबर्स हैं, सिक्योरिटी काउंसिल में कितने मेंबर्स हैं, कौन परमानेंट मेंबर्स हैं, कौन नॉन परमानेंट मेंबर्स हैं, किस तरह से इलेक्शन किया जाता है, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस से रिलेटेड क्वेश्चंस बहुत पूछे जाते हैं कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, कब ये एस्टेब्लिश हुआ। इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल लॉ में देखिए केस लॉज भी पूछे जाते हैं काफ़ी।
इंटरनेशनल लॉ से रिलेटेड बहुत ऐसे लैंडमार्क केस लॉज हैं, लैंडमार्क जजमेंट्स हैं जो कि पूछे जाते हैं। एंड ऑल्सो डेफिनेशंस से रिलेटेड क्वेश्चंस फ्रेम किया जा सकता है कि आपको एक प्रॉपर डेफिनेशन दी जाएगी और आपसे पूछा जाएगा कि ये डेफिनेशन किस पर्टिकुलर ज्यूरिस्ट के द्वारा दी गई है। इंटरनेशनल लॉ में सोर्सेज, सब्जेक्ट्स और वहाँ पर syllabus में क्लियरली लिखा है कि न्यूट्रलिटी इंटरनेशनल लॉ में एक स्पेसिफिक टॉपिक है, that is neutrality, तो यहाँ से भी क्वेश्चंस फ्रेम होंगे। Also international organisations and summits, देखिए यहाँ पर भी आप रीसेंट को किस तरह से इंटरनेशनल लॉ से रिलेट कर सकते हैं कि जो भी रीसेंट कोई समिट्स हैं, जो भी न्यूज़ में हैं कि इस तरह की किसी समिट में इंडिया ने पार्टिसिपेट किया या फिर ग्लोबल लेवल पर कोई इस तरह से समिट ऑर्गेनाइज की गई है, फॉर एग्जांपल एशियान है या फिर इस तरह से जो भी ऑर्गेनाइजेशंस हैं उसके मेंबर्स आपको पता होने चाहिए, कब उन ऑर्गेनाइजेशंस का गठन हुआ, क्यों हुआ, इस तरह के क्वेश्चंस भी आप इंटरनेशनल लॉ के साथ ही इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस को भी कवर करें। ओके, नेक्स्ट जब हम बात करते हैं अबाउट कॉन्स्टिट्यूशन, सो कॉन्स्टिट्यूशन में भी सिमिलरली एक सेट पैटर्न है, एक सेट डिफाइंड एरियाज हैं कि आपको सबसे पहले डायरेक्ट आर्टिकल बेस्ड क्वेश्चंस जो है वो पूछे जा सकते हैं। उसके अलावा जो भी अमेंडमेंट्स हैं वहाँ से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। लेटेस्ट कोई अमेंडमेंट हुआ है कॉन्स्टिट्यूशन में तो उससे रिलेटेड आपको बातें पता होनी चाहिए। जो भी लैंडमार्क जजमेंट्स हैं वो ज़रूर पूछे जाते हैं। फॉर एग्जांपल जब भी कॉन्स्टिट्यूशन आप पढ़ते हैं, आप मेनका गांधी पढ़ते हैं, आप जानते हैं कि बहुत इंपॉर्टेंट केस लॉ है। ओके, तो इस तरह से आपको जो भी लैंडमार्क जजमेंट्स हैं वो और उसके साथ साथ जो भी रीसेंट कोई सुप्रीम कोर्ट के द्वारा लेटेस्ट कोई डेवलपमेंट किया गया है उसको भी आपको यहीं पर कॉन्स्टिट्यूशन के साथ कवर करना है कि इस तरह से सुप्रीम कोर्ट ने एक पर्टिकुलर कोई जजमेंट अगर दिया है या फिर कोई भी इम्पॉर्टेंट लॉ ले डाउन किया है उसको भी आप ध्यान में रखें। ओके, उसके अलावा कॉन्स्टिट्यूशन में जो आपका पॉलिटी का एरिया है उसको भी आपको ज़रूर कवर करना है। For example supreme court, high court, इस तरह से प्रेसिडेंट वगैरह से रिलेटेड जो भी आपका वो वाला एरिया है आर्टिकल 51 से आगे जो है उसको भी आप ज़रूर अच्छे से कवर करें। Okay, then we come to legal current affairs. अब देखिए ये पूरा का पूरा एक समझिए सागर है जिसमें आप जितना भी डूबे उतना ही कम होगा, because current affairs में बहुत कुछ है आपके पास जो कि आपको पढ़ना होगा। पर यहाँ पर भी आपको क्या करना है, आपको सेलेक्टिव स्टडी करनी होगी। आपको सब कुछ नहीं पढ़ना है, आपको केवल वो पढ़ना है जो कि आपकी हेल्प करे इस एग्ज़ाम को क्रैक करने में। तो ये कैसे आपको पता चलेगा कि क्या पढ़ें और क्या छोड़ें?
इसके लिए हम अपने चैनल पर भी कुछ वीडियोस लेकर के आएंगे। प्लस आपको क्या करना चाहिए, आप पहले चीज़ों को रिलेट करें कि किस तरह का क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है। कि सपोज़ कोई भी रीसेंट अपॉइंटमेंट हुआ है, सपोज़ अगर किसी को अपॉइंट किया गया है किसी कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी में, फॉर एग्जांपल कैग कौन है या सीजीए किसको अपॉइंट किया गया, या फिर कोई नया गवर्नर अपॉइंट किया गया है किसी भी पर्टिकुलर स्टेट में, या फिर अगर किसी कोई ऐसी बॉडी है जिसको अभी रिसेंटली बनाया गया है, नीति आयोग के चेयरमैन कौन है या किसे क्यों अपॉइंट किया गया, ये सब आपका लीगल करंट अफेयर्स। उसके अलावा अगर कोई भी पर्टिकुलर ऐसा मुद्दा जो कि बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहा, जिसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने कुछ जजमेंट अपना पास आउट किया, तो वो सब आपको ध्यान रखना है। ओके, एंड ये भी आप इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखें कि किसी किसी क्वेश्चन पेपर में आप देखेंगे कि दो तीन क्वेश्चंस आपको जूरिस्प्रूडेंस से भी पूछे जा रहे हैं, लेकिन इसको आपको करना है सबसे बाद में, एट द वेरी एंड, जब आपको लगे कि international law, constitution, current affairs वगैरह और लीगल डेवलपमेंट ये सब आपने पढ़ लिया है, उसके ऊपर आपको सिर्फ आपका रिवीजन रह गया है, उसके बाद एट द वेरी एंड आप जूरिस्प्रूडेंस को भी थोड़ा बहुत देखें, थोड़ा बहुत इसे पढ़ें, बिकॉज यहाँ से भी दो तीन क्वेश्चंस कभी-कभी एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। ओके, सो यहाँ पर भी आपको फोकस करना है। सो ये हमने बात करी अबाउट पेपर वन, जो कि आपका जीके का पेपर होता है। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे अबाउट पेपर टू। सो आपका जो पेपर टू है वहाँ पर जैसा कि हमने देखा कि टोटल ये आपको सेवन सब्जेक्ट्स देखने को मिल रहे हैं। अब देखिए मैं आपको एक एक करके बताती हूँ कि आपको हर एक सब्जेक्ट को किस तरह से पढ़ना चाहिए, बहुत ध्यान से सुने। फर्स्ट आपका सब्जेक्ट है हिंदू लॉ। देखिए जब आप हिंदू लॉ की बात करते हैं तो हिंदू लॉ में मेनली आपको चार एक्ट पढ़ने हैं, Hindu marriage act, Hindu adoption and maintenance act, Hindu minority and guardianship act and fourth is your Hindu succession act. Okay, so जिस सीक्वेंस में मैंने इन्हें बोला उसी सीक्वेंस में आप इन्हें पढ़ें। सबसे पहले हिंदू मैरिज एक्ट को पढ़ें, वहाँ से और क्या पढ़ना है सबसे मेन आपको सबसे पहले जो करना है that is you have to focus on bare acts. जो भी इनके बेयर एक्ट्स हैं, because direct section based question बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं कि डाइवोर्स से रिलेटेड कौन सा सेक्शन है, कंसेंट थ्योरी ऑफ डाइवोर्स किस सेक्शन में दिया गया है, कस्टडी ऑफ चाइल्ड किस पर्टिकुलर सेक्शन में है। सो आपको सबसे पहला काम जो करना है वो करना है कि आपको हिंदू लॉ के जो भी मेन एक्ट्स हैं इन सभी के बेयर एक्ट को पढ़ना है।
जब आपको लगेगा कि आपने बेयर एक्ट अच्छे से पढ़ लिया है, अब आपको बेयर एक्ट जो है वो थोड़ा-थोड़ा याद हो गया है, तो आप क्या करें, एमसीक्यू सॉल्व करना शुरू करें। जिस भी पर्टिकुलर एक्ट को आपने पढ़ा उस एक्ट के एमसीक्यूज़ को सॉल्व करें। जो एमसीक्यू आपसे नहीं बनता है, आपको नहीं उसका आंसर आता है, उसको सर्कल करें, तुरंत अपने बेयर एक्ट में उसका आंसर फाइंड करने की कोशिश करें। इस तरह से जब आप पढ़ेंगे तो आपको याद रहेगा। ओके, अब आपने एमसीक्यू भी सॉल्व कर लिए। उसके बाद आपको क्या करना है, हिंदू लॉ में कई बार केस लॉज भी पूछे गए हैं। जो भी लैंडमार्क केस लॉज हैं वो भी हमने देखा है कि प्रीवियस ईयर के पेपर्स में केस लॉज भी पूछे जा रहे हैं। लेकिन ये आपको कब करना है, ये आपको जब करना है जब आपको लगता है कि आपने बेयर एक्ट सफिशिएंटली पढ़ लिया है, बेयर एक्ट आपको अच्छे से हो गया है याद। ओके, क्योंकि आप अगर एक साथ सब कुछ करेंगे तो नहीं हो पाएगा। आपको एक प्रॉपर मैनर में कदम कदम बढ़ना चाहिए। ये नहीं कि आप सब कुछ एक बारे में कर लेंगे, आप एक एक करके कदम बढ़ाएं। पहले आप बेयर एक्ट पढ़ें, एमसीक्यू सॉल्व करें। जब आपको लगता है कि बेयर एक्ट और एमसीक्यू अब आपको हो रहे हैं सॉल्व, आपको सिर्फ रिवीजन करना रह गया है, तब आप केस लॉज को भी थोड़ा-थोड़ा पढ़ना शुरू करें। Okay, so this is about Hindu law. Similarly ऐसी ही आपको STRATEGY मुस्लिम लॉ के लिए अपनानी है। मुस्लिम लॉ में भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पर आपको याद रखना है कि यहाँ से कई बार क्वेश्चंस बनते हैं regarding the difference between Sunni and Shia school. Okay, जब आप मुस्लिम लॉ पढ़ते हैं तो वहाँ पर आप देखते हैं कि Sunni law and Shia law दो अलग-अलग स्कूल्स हैं और वहाँ पर बहुत सारे डिफरेंसेस हैं। फॉर एग्जाम्पल, जब हम मैरिज का कॉन्सेप्ट पढ़ते हैं इन मुस्लिम लॉ तो वहाँ पर हमें डिफरेंस देखने को मिलता है कि in case of Sunnis witnesses की ज़रूरत होती है at the time of marriage, whereas Shia में witnesses are not required at the time of marriage. So इस तरह के जो भी डिफरेंसेस हैं ये ना केवल मैरिज के रिस्पेक्ट में बल्कि डाइवोर्स के रिस्पेक्ट में भी, गार्जियनशिप में, सभी, अ, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में आपको सुन्नी और शिया स्कूल में काफ़ी डिफरेंस देखने को मिलेगा। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको मुस्लिम लॉ में ये जो डिफरेंसेस हैं इनको याद रखना है। उसके अलावा काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म्स जो हैं वो मुस्लिम लॉ में देखने को मिलती हैं। कैसी terms? For example option of puberty. अब इंग्लिश में इसे ऑप्शन ऑफ प्यूबर्टी कह रहे हैं बट इसको ख्यार उल बुलुग भी कहा जाता है। सो इस तरह से आपको जो भी इम्पॉर्टेंट टर्म्स हैं ये भी ध्यान रखनी है। ओके, एंड ये सभी वीडियोस देखिए हमारे चैनल पर अवेलेबल हैं, आप उनसे, अ, अपना देख सकते हैं अगर आपको देखना है तो। ओके, नेक्स्ट अब हम बात करेंगे एविडेंस और आईपीसी। सो एविडेंस और आईपीसी की जब हम बात करते हैं तो दोनों के लिए ही आपको बहुत ज़्यादा फोकस करना है ऑन इलस्ट्रेशंस।
यहाँ से इलस्ट्रेशन बेस्ड क्वेश्चन आपको ज़रूर देखने को मिलेंगे। जो बेयर एक्ट में इलस्ट्रेशन लिखा हुआ है डिट्टो वही इलस्ट्रेशन आपसे पूछा जाएगा कि ये कहाँ से, किस पर्टिकुलर सेक्शन से पूछा गया है। ओके, सो आपको इलस्ट्रेशंस पर बहुत फोकस करना है। उसके अलावा यहाँ पर भी सिमिलरली आपको बेयर एक्ट तो पता होना ही चाहिए, सेक्शंस बेस्ड जो क्वेश्चंस हैं वो तो हर एक सब्जेक्ट में पूछे जाते हैं। आईपीसी से रिलेटेड देखिए जो भी लैंडमार्क जजमेंट्स हैं जो कि आप हमेशा से पढ़ते रहे हैं, Mehboob Shah versus emperor, Dudley Stephen वाला केस है, इस तरह से आर वर्सेस गोविंदा मर्डर से रिलेटेड केस, इस तरह से जो भी इम्पॉर्टेंट केस लॉज हैं वो आपको एक बार थोड़ा आप ब्रश अप कर लीजिएगा। एविडेंस से कुछ ऐसा खास केस लॉज नहीं पूछे जाते। ओके, सिमिलरली सीपीसी से रिलेटेड भी कोई ऐसे खास इंपॉर्टेंट मतलब ऐसा केस लॉज का नहीं है कुछ चक्कर, लेकिन आपको सीपीसी में क्या करना है, ऑर्डर्स और सेक्शंस की कनेक्टिविटी वो ज़रूर ध्यान रखनी है कि क्या पर्टिकुलर ऑर्डर किस पर्टिकुलर सेक्शन से रिलेटेड है। उसके अलावा आपको ऑर्डर्स के साथ साथ रूल्स को भी ध्यान रखना है। कई बार देखिए बहुत डिटेल में आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि किस ऑर्डर के किस पर्टिकुलर रूल में ये बात लिखी हुई है। For example rejection of plaint in order seven rule eleven, उसके जो ग्राउंड्स हैं वो भी आपको पता होने चाहिए। ऐसे कुछ एरियाज़ हैं जहाँ से रिलेटेड क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, आप एमसीक्यू ज़रूर सॉल्व करें। सीपीसी में आप बार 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 एमसीक्यूज़ को सॉल्व करें। जितना आप ज़्यादा एमसीक्यू सॉल्व करेंगे उतना ही आपको पता चलता रहेगा कि सीपीसी के अंदर क्या क्या वो एरियाज़ हैं जहाँ से रिपीटेडली क्वेश्चन बन रहे हैं। एंड जिस एरिया से रिपीटेडली क्वेश्चन बन रहे हैं इसका मतलब यही वो एरियाज़ हैं जो कि आपके इम्पॉर्टेंट हैं for prelims as well as for mains exam. So important areas को पता लगाने का तरीका क्या है, एमसीक्यूज़ को सॉल्व करें, प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स को एनालाइज करें। नेक्स्ट अबाउट हम TP, TPA and CrPC. So जब आप बात करते हैं टीपीए और सीआरपीसी तो यहाँ पर भी देखिए बेयर एक्ट तो आपको हर एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट का ज़रूर पढ़ना है, सेक्शंस को याद करना है। टीपीए में बहुत ज़्यादा डिटेल में आपको नहीं पढ़ना, मतलब आपको ये नहीं है कि सारे ही सेक्शंस पढ़ने हैं। यहाँ पर भी सेट पर्टिकुलर एरियाज़ हैं जो कि इम्पॉर्टेंट हैं, वहीं से रिपीटेडली क्वेश्चंस बार-बार बनते हैं। ओके, तो वही आप बार-बार रिवाइज करें। Similarly with CrPC, CrPC में भी पर्टिकुलर एरियाज़ हैं, जैसे डेफिनेशन बेस्ड क्वेश्चंस कई बार बनते हैं, इन्वेस्टिगेशन से रिलेटेड जो एरिया है वो इंपॉर्टेंट है, ट्रायल से रिलेटेड इंपॉर्टेंट एरिया है, सेक्शन 26 आपका इंपॉर्टेंट है। इस तरह से कुछ पर्टिकुलर एरियाज़ हैं जो कि इंपॉर्टेंट हैं, उन्हीं एरियाज़ को आपको पढ़ना है। बट द मेन थिंग जो कि इन, अ, सभी सब्जेक्ट्स के लिए आपको फॉलो करनी है वो क्या है कि सबसे पहले आपको क्या करना है, बेयर एक्ट पर ज़रूर फोकस करना है। सभी सब्जेक्ट्स के आपको क्या करना है, बेयर एक्ट सबसे पहले पढ़ने हैं। जब आपको लगे बेयर एक्ट आपने कर लिया है तो आप एमसीक्यू सॉल्व करें। बेयर एक्ट पढ़ते समय इलस्ट्रेशंस पर बहुत फोकस करें एंड जो भी लैंडमार्क केस लॉज हैं उनको ध्यान रखें एंड कॉन्स्टिट्यूशन के रिस्पेक्ट में जो भी लेटेस्ट डेवलपमेंट है वहाँ पर आपको लैंडमार्क के साथ साथ लेटेस्ट जो केस लॉज हैं वो भी पढ़ने हैं। ओके, प्रीवियस ईयर्स के पेपर्स को सॉल्व करें ताकि आप समझ सकें कि आपकी तैयारी किस प्रॉपर वे में जा रही है, कि क्या आप, अ, क्वेश्चन पेपर्स को सॉल्व कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे। ओके, अब एक और क्वेश्चन आपके माइंड में आएगा कि हमने यहाँ पर देखा कि ये तो टोटल सेवन सब्जेक्ट्स हैं और अगर इन सेवन सब्जेक्ट्स को हम अभी से भी पढ़ना शुरू करें तो भी हम एक महीने में इन्हें कैसे कवर करेंगे, ये तो मैम आपने बताया ही नहीं इन्हें कैसे कवर करें। तो द थिंग इज़ कि आप अगर एक ही सब्जेक्ट को सिर्फ पढ़ेंगे, ठीक है, आप ऐसा नहीं कर भी नहीं सकते कि आप एक दिन में सिर्फ एक ही सब्जेक्ट को सुबह से शाम तक पढ़े जा रहे हैं, बिकॉज मोनोटोनी जो है वो आपको बोर्डम की तरफ लेकर के जाती है। अगर एक ही जैसा सब कुछ चलता रहे तो आप बोर होने लगते हैं। तो इसीलिए ऐसा नहीं करना है कि आप केवल एक ही सब्जेक्ट को पूरे पूरे दिन पढ़ रहे हैं। आप क्या करें, किसी भी दो या तीन सब्जेक्ट्स का एक ग्रुप बनाएं। अब ये ग्रुप आप कैसे बनाएंगे ये मैं आपको नहीं बताऊंगी, बिकॉज हर एक स्टूडेंट का एक अपना कंफर्ट होता है। तो आपको जैसा कंफर्टेबल लगे वैसा आप इन सेवन सब्जेक्ट्स में से कोई भी दो या तीन सब्जेक्ट्स चूज़ करें, उनका एक ग्रुप बनाएं। कैसे कि सपोज़ आप सीआरपीसी को, आईपीसी को और हिंदू मैरिज एक्ट को, केवल हिंदू मैरिज एक्ट मैं बोल रही हूँ कि इन तीन सब्जेक्ट्स को आप एक साथ पढ़ना शुरू कर सकते हैं। सपोज़ आप दिन में छः घंटे पढ़ रहे हैं तो सुबह आपने दो घंटे सीआरपीसी पढ़ा, एक घंटे आपने सीआरपीसी पढ़ा, एक घंटे एमसीक्यू किया, फिर आपने ब्रेक लिया, आपने फिर दो घंटे आईपीसी पढ़ा, आईपीसी में भी सिमिलरली बेयर एक्ट पढ़ा, एमसीक्यू किए, फिर आपने दो घंटे हिंदू मैरिज एक्ट पढ़ा, एमसीक्यू किया, बेयर एक्ट पढ़ा। तो इस तरह से आप एक दिन में तीन सब्जेक्ट्स को पढ़ें या आप एक दिन में दो सब्जेक्ट्स को पढ़ें, जैसा भी आपको कंफर्टेबल लगे। दिस इज़ योर चॉइस कि आपको किन पर्टिकुलर सब्जेक्ट्स का एक ग्रुप बनाना है। ओके, एंड सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जब आप इस तरह से पढ़ रहे हैं, ग्रुप बना करके पढ़ रहे हैं, तो आप नया जो भी पढ़ रहे हैं उसके साथ साथ पुराना जो भी आप पढ़ चुके हैं उसको भी रिवाइज़ करते चलें। कि सपोज़ आपने ये जो तीन सब्जेक्ट्स हैं इनका ग्रुप बनाया और ये कवर हो गया, आपने कंप्लीट कर लिए तीनों सब्जेक्ट्स, तो उसके बाद ऐसा नहीं करना है कि आपने इन तीनों सब्जेक्ट्स को रख दिया और बहुत समय तक पढ़ा ही नहीं।
आपको क्या करना है, इनका जो इंडेक्स है, ठीक है, बेयर एक्ट में सबसे आगे इंडेक्स होता है, तो जो इंडेक्स है आपको उसे इंडेक्स से रिवाइज करते रहना है थोड़े थोड़े सेक्शंस की। सपोज आपने केवल हिंदू मैरिज एक्ट उठाया, उसके टेन सेक्शंस बेयर एक्ट से एक बार देख लिए, तो आप क्या कर सकते हैं, बेयर एक्ट से भी सेक्शंस को रिवाइज करते चलें, because revision is the key. Revision is the most important thing. आप रिवाइज नहीं करेंगे तो सब कुछ भूल जाएंगे। नाउ हम आते हैं एक अलग क्वेश्चन के ऊपर, that is regarding the cut off marks. देखिए, कट ऑफ मार्क्स पता होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब आपको पता होगा कि आपको इतने मार्क्स में से इतने मार्क्स लाने हैं, तभी आप उतनी मेहनत कर पाएंगे। तो हमने वीडियो के स्टार्टिंग में देखा कि जो एग्ज़ाम है उसका पैटर्न क्या है कि 50 questions GK plus 150 questions of second paper. So total आपसे यहाँ पर जो है आपका एग्ज़ाम हो रहा है ऑफ टोटल 200 मार्क्स। 200 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे 200 नंबर के। अब यहाँ पर हमने ऑफिशियल नोटिफिकेशन से ही मैं आपको दिखा रही हूँ कि प्रीवियस ईयर्स में कट ऑफ कितना रहा है। सो, जो आपका एग्ज़ाम था ऑफ ईयर 2018, 2018 के एग्ज़ाम में जो कट ऑफ थी फॉर अनारक्षित मीन्स अनरिजर्व्ड कैटेगरी के लिए, जनरल कैटेगरी के लिए जो कट ऑफ रहा दैट वाज 162.50 मार्क्स, इतना कट ऑफ उस समय रहा था। फिर उसके बाद देखें यहाँ पर 2019 का जो पेपर था वहाँ पर कट ऑफ कितना रहा था, 145.75 मार्क्स। और ये दोनों ही कितने में से है, 200 मार्क्स में से इतने मार्क्स का कट ऑफ जो है वो रहा है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि कट ऑफ काफ़ी हाई जा रहा है। क्यों हाई जा रहा है? बिकॉज यहाँ पर सीट्स भी कम होती हैं। देखिए कट ऑफ हाई जाने के काफ़ी रीजंस हैं। एक तो सीट यहाँ पर कम है, इसीलिए कट ऑफ जो है वो हाई जाएगा। उसके अलावा क्वेश्चन पेपर का जो पैटर्न है या उसका लेवल क्या रहा उसके ऊपर भी काफ़ी बार डिपेंड करता है कि कट ऑफ कितना रहेगा। तो अगर यहाँ पर कट ऑफ 162 रहा था, इट मीन्स यहाँ इस समय पेपर जो है वो थोड़ा मॉडरेट लेवल का रहा होगा, ईजी लेवल पर रहा होगा। तो क्वेश्चन पेपर किस तरह का आया उसके ऊपर भी डिपेंड करता है कि कट ऑफ कितना रहेगा। तो आप क्या करें, अपने माइंड में एक सेट करके रखें कि आपको 150 प्लस ही स्कोर करना है। देखिए इतना स्कोर करेंगे तभी आप कट ऑफ क्लियर कर पाएंगे। प्लस मैं आपको ये भी बता दूं कि इस एग्ज़ाम में one by fourth negative marking भी है।
तो आपको नेगेटिव मार्किंग का भी ध्यान रखना है कि one by fourth negative marking के साथ आपको 150 प्लस स्कोर करना होगा in order to clear this exam. And आप क्या करें, जब आपकी प्रिपरेशन थोड़ा सही लेवल पर आ जाए तो आप मॉक टेस्ट दे सकते हैं या फिर आप प्रीवियस ईयर के पेपर्स को सॉल्व करके पता लगा सकते हैं कि आपसे कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं, आपके प्रिपरेशन का लेवल क्या है। Okay, now last but not the least करते हैं आपके फ़ायदे की बात। आपके फ़ायदे की बात दैट इज़ हम किस तरह से आपकी मदद कर सकते हैं इन योर प्रिपरेशन। सो हम अपने चैनल पर देखिए काफ़ी कुछ डिपेंड करता है on the response of students, जैसा आपका रिस्पॉन्स रहेगा वैसा ही हमारा रिस्पॉन्स रहेगा। सो, हम क्या करने वाले हैं हमारे चैनल पर मोस्ट एक्सपेक्टेड एमसीक्यू सीरीज़, वो भी सबसे पहले हम जीके का जो पोर्शन है वहाँ से रिलेटेड मोस्ट एक्सपेक्टेड क्या-क्या एमसीक्यू बन सकते हैं उसका एक प्रॉपर सीरीज़ आपके लिए लेकर के आएंगे, जो कि आपका इस एग्ज़ाम में ज़रूर हेल्पफुल रहेगा। प्लस हम प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर्स हैं, देखिए अगर आप हमारे चैनल पर प्लेलिस्ट के ऑप्शन में देखेंगे तो आप पाएंगे कि राजस्थान के एग्ज़ाम से पहले हमने डिस्कस किया था प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स को। तो सिमिलरली अगर आप चाहते हैं तो हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर्स को भी अपने चैनल पर डिस्कस कर सकते हैं, ताकि आप एनालाइज कर सकें कि प्रीवियस ईयर में किस तरह के क्वेश्चंस जो हैं वो पूछे गए हैं और आपको किस तरह से प्रिपरेशन को क्या डायरेक्शन देनी है। प्लस हम क्विक रिवीजन सीरीज़ स्टार्ट कर सकते हैं, जैसा कि ऑलरेडी हम Hindu marriage act, Hindu guardianship act को हम रिवाइज कर चुके हैं, मुस्लिम लॉ से रिलेटेड भी इंपॉर्टेंट रिवीजन के टॉपिक्स हमने डिस्कस किए हैं अपने चैनल पर। सो इसी तरह से हम क्विकली रिवीजन भी कर सकते हैं एंड इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को लेकर के छोटा-छोटे वीडियोस हम लेकर के आएंगे। फॉर एग्जांपल इंटरनेशनल लॉ में स्टूडेंट्स काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज्ड मुझे लग रहे हैं, तो इसीलिए हम क्या करेंगे, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स से रिलेटेड वीडियोस आपके लिए लेकर के आएंगे कि सपोज आईसीजे, आईसीजे से रिलेटेड किस तरह के क्वेश्चंस बन सकते हैं, इस तरह से हम वीडियोस लेकर के आएंगे। So this is how we can help in your preparation and I hope आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। देखिए अगर आपको ये हेल्पफुल लगा so do hit the like button. आप अपने जो भी व्यूज़ हैं सब कमेंट सेक्शन में हमें बता सकते हैं। You can also share this video with your friends and also you can subscribe our channel, press the bell icon ताकि आपको सभी अपकमिंग वीडियोस का जो नोटिफिकेशन है वो टाइम टू टाइम मिलता रहे, बिकॉज हम अपने चैनल पर अब एक प्रॉपर मैनर में आपको प्रिपरेशन के लिए बहुत सी वीडियोस लेकर के आने वाले हैं। सो ताकि आपको सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिल जाए, इसीलिए आप बेल आइकन को भी प्रेस कर सकते हैं। So this is all and I hope कि आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। Thank you for supporting us. Stay tuned with our channel. Thank you.